लोग कहते थे इस गेस्ट हाउस में आत में बड़ी डरावनी डरावनी आवाज आती है और वो रात फिर अमावश की ही रात थी एक जज था उसकी सकल बिल्कुल ऐसी दिखती थी कभी इस देश में अंग्रेजों का राज था अंग्रेज पूरी तरह से बसे हुए थे और ज्यादा तर वो अंग्रेज हिंदुस्तानियों पे बहुत जुल्म करते थे उन अंग्रेजों में पुलिस अफसर बोकील और जज थे उन में एक जज था जो की सभावता बड़ा ही कुरूर किसम का था उसकी कुरूर्टा की बारे में दूर दूर तक लोग सुन करके जब कभी उसका नाम लोगों की जबान पे आता था तो लोग उस जज का नाम सुन कर हिकाम जाते थे उस जज का नाम था शेमुवल उसका सभाव था कि किसी अपराधी के बारे में जब वो फैसला करता था तो नबे प्रसीसत अपराधियों को वो मौत की सजा देता था और मौत की सजा देने के बाद जज तो वो था ही चलाद भी खुद बन जाता था लोग कहते थे कि ये जज भी है और चलाद भी उस जज ने जहां एक कोट बनवा रखा था उस कोट के कक्ष में जहां वो फैसला करता था उसके पीछे एक फासी घर बना रखा था और कभी कभी वो फासी खुद देता था और कभी कभी तो उसका दिमाग सनक जाता था तो कहता था मैं फासी इसी अदालत में ही दूँगा वो अदालत की जगा में उपर एक लोहे के राट पे एक हुक लगा रखा था उस हुक में रस्टा बांद कर रस्टे में फंदा बांद देता था और अपराधी के गले में डाल कर उस फंदे को खुद खिशता था और अपराधी को तड़कते वे देखने में उसको बहुत मज़ा आता था पता नहीं उसमें ऐसी क्रूर था क्योंकि बहुत ही नीच और क्रूर किशम का इंसान था कई बार कई लोगों को निर्दोस होते वे भी किसी तरह दोसी ठहरा देता था और दोसी ठहराने के बाद उन अपराधीयों को उन लोगों को वही अदालत में लोगों के सामने अपने ही हाथों से फासी के फंदे पे लटका के फंदा खुद खिशता था लोग देख के साम जाते थे और यहां से कोई हटने या भागने की कोशिज करता था तो सिपाहियों को निर्देश दे देता था कोई जो से भाग के जने न पाए अगर कोई जाएगा तो उसको शूट कर देता लोग डर जाते थे और उसकी क्रूरता का वहा घिनोना क्रूरत नाटक देखने पे मजबूर होते थे वो अफरादी को जमीन में पटक देता था और सिपाहियों से कुछ और लोगों से कहता था इसको मारो तब तक मारो जब तक ये अढ़ मरा ना हो जाए और वो खुद तब तक फंदा तयार करता था और फंदे को हुख पे लटका करके कहता था अब इसको यहां लाओ और इसके गले में फंदा डाल लो वो शेमवल इतना क्रूर किसम का इनसान था कि उसे किसी पे देया नहीं आती थी जब वो फंदा उस इनसान के गले में लग्टा देता था तो फंदे को पुरी ताकत से खुद खिशता था पीछे उस इनसान का हाथ बंदा होता था नीचे से पैर बंदा हुआ था और मूँ भी बांद देता था ताकि वो चीख ना सके फिर बाद में जब फंदा खीचा जाता था तो उसके मूँ से पट्टी को खीच देता था एक आदमी उस कि मूँ उस वैक्ति के ताड़पने वैक्ति के मूँ के पट्टी खीच देता था ताकि वो चीखे और सेम alla कोई ताकत से फंदा खीचता था और जब ताड़पता था उस सेम没有 जोड़ जोर से हसाता मजाराः त्रप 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 और ऐसा करते करते हैं जब वो इनसान तरफ तरफ के मर जाता था, शेयम ओल को भाद मज आता था लेकिन कहते हैं ना, मौत हर इनसान को एक नाई दिन जरूर आती है एक दिन शेमवल की भी मौत आ गए वो बिमार हो गया और अपनी बिमारियों में वो भी वैसे ही तड़प तड़प कर मर गया लेकिन लोग कहते हैं शेमवल मरतो जरू गया लेकिन उसकी आत्मा वहीं भटकती थी कुछ दिनों बाद जब देश आजाद हो गया तो वो कोड वहाँ पर अंग्रेजों का सलामत था लोगों ने कोड के भीतर से खुर्सी टेबल सब वहाँ से हटा दी थी कुछ टेबल कुछ खुर्सियां जरुवत के मताबिक रखा था और वहाँ पर कुछ बैट्स लगा दिये गए थे पलंग धिरे धिरे उस कोड की जगा को एक गेस्ट हाउस में बदल दिया गया ताकि आने जाने वाले व्यक्ति कोई वहाँ पर रुकना चाहे थेरना चाहे तो रुक सकते हैं और उस जगा को गेस्ट हाउस बना कर लोगों को रुकने थेरने की व्यास्ता दी गई अब कभी कभार कुछ लोग रुक जाते थे लेकिन सुरुआत में तो किसी प्रकार की कोई घटना नहीं गटी लेकिन कभी अमावाश आती थी तो अक्सर ही उस अमावाश की रात में कोई ना कोई घटना जरू गटी यह धीरे धीरे होने लगा कि वहाँ रुका हुआ व्यक्ति दूसरे दिन मरा हुआ मिला लोग सोचे कि सायद हाथसे से ने डर के यह मर गया होगा मगर कुछ दिनों बात और भी लोग आये रुके ठेरे सबके साथ ऐसी घटना तो नहीं घटी थी मगर लोग कहते थे इस गेस्ट हाउस में दरावने सपने आते हैं दर लगता है ऐसा लगता है को कोई जानवर चल रहा है कोई इंसान बड़ी कुरूर आवाज निकार रहा है कुछ लोग इस बात को और नजर अंदाज कर लेते थे लेकिन जब कभी अमावाश आती और इत्फाक उस अमावाश की रात को वहाँ कोई अगर ठैर गया होता था तो दूसरे दिन उसकी लास मिलती थी लोग इस बात पर हैरान होने लगे कि जब कभी अमावाश आती है तो दूसरे दिन यहां पर रुकने से मना करना शूरूं कर दिया लोगों को, अब हुआ यह, एक बार, एक व्यक्ति जिसको बहुत जरूरि काम से रुकना था, रात अमावश्की थी, मगर उसका रुकना जरूरी था, मना करने के बाद भी उसने कहा चाहे कुछ भी हो जाये, मेरा रुकना जरूरी है मुझे दूसरे दिन बहुत जरूरी काम है उसे समझाया गया बाबू यहाँ पर ऐसी घटना घट चुकी है तो उसने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे रुकना तो जरूरी है और कोई जूसरी जगा रुकने की है भी नहीं वो वहां रुख गया रुखने के बाद उसे रात में अचानक ऐसा लगा कि जैसे कुछ सनाटा पसर रहा धीरे धीरे कुछ ऐसा लगने लगा कि सब कुछ सुन सान सनाटा सा हो रहा है और कुछ डरावनी हरकत सी हो रही है तो अभी उसने महसूस किया अचानक उसकी नीन खुल गई उसे रहा नहीं गया वो उटकर बैट गया तभी उसने देखा एक बड़ा भयानक साथ चुवा जो मोटा सा था वहीं आसपास गूम रहा है उसने बड़े गौर से देखा यहां आसपास तो खाने पीने की कोई चीज नहीं है फिर भी वो चुवा वहां क्यों गूम रहा है देखते देखते वो चुवा उसके सामने आने लगा वो चुवे को गौर से देख रहा था चुवा भी उसकी तरब ऐसे देख रहा था जैसे मानो वो चुवा नहीं कोई बहुत बड़ा भैनक दैत थी हो उसकी आखें चुवे की लाल लाल हो जा रहे थी और धिरे धिरे उसके दांत बाहर निकर रहे थे दांत धिरे धिरे बड़े होते जा रहे थे और चुवे का अकार भी बड़ा हो रहा था वो देखते देखत अच्छानक चुवा जोर से उचला रुखा वह था वह घबरा गया और इतना डर गया उसकी घिगी बंद हो गई ना हिल सकरा था ना उट सकरा था तब ही उसने देखा कि चुवा डरावनी सकल में बदलता जा रहा है उसकी सकल बदल रही है उसके दांद बड़े-बड़े हो रहे हैं और अचानक यह की आवाज के साथ चुवा बड़ी डरावनी सी आवाज निकार रहा था ऐसी आवाज जैसे की कोई आदमी गुरा रहा हो और देखते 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 उस चुवह की सकल ऐसे बदली ऐसे बदली कि वो एक इंसान का रूप लेने लगा और धिरे धिरे उस चुहे की सकल आधा इनसान और आधे चुहे में बदल गई अब क्या था वो व्यक्ति जो वहाँ रुका हुआ था वो विचारा मरता क्या करता कुछ नहीं कर सका और धीरे अचानक वो चुहा ऐसी भैना कि अवाज निकालते वे उस व्यक्ति के उपर जपता और जपट कर उस व्यक्ति की गर्दन में अपने दोनों दाथ दवा दिये और इतिनी जोड से काटा कि वो व्यक्ति चीख तक ना सका और देखते देखते वो मर गया देखते देखते मर जाने के बाद उस चुहे ने उस व्यक्ति का सारा खौन चूस लिया खोन चूज जाने के बाद वो व्यक्ति वहाँ पे मरा पड़ा था और चुभा धीरे धीरे अपने वापस चुभे की आकार आकरती में आकर धीरे धीरे एक महाँ से गायप हो गया तूसरे दिन गैस्ट हाउस चलाने वाला जो संचालक था वो देखा कि वो व्यक्ति वह सुबा गैस्ट हाउस को खाली करने वाला था समय हो जाने के बाद भी उजागा नहीं कुछ देर इंत्यार करने के बाद संचालक खुद वहाँ गया और उसने दर्वाजा खिटकराया अंदर से दर्वाजा बन था बहुत दरवाजा खटकाने के बाद भी दरवाजा जब नहीं खुला तो दरवाजे को खिड़की तरफ से खुला गया और खिड़की खोल करके कुछ लोग अंदर गया तो देखते हैं कि वो रेक्ती मरा पड़ा है अब लोगों को हैरानी बहुत हो गई ये कोई दीसरा या चौथा मडर था बहुत मना करने के बाद भी वो यूख नहीं माना था और उस रात उसकी भी डेथ हो गए आगे लोगों में इतनी दहसत फैल गई कि कोई गेस्ट हाउस की तरफ जाता नहीं था एक पहुत दिनों बाद एक व्यक्ति फिर वहां आया उसको भी उस रात वहां रुकना था और वो रात फिर अमावश की ही रात थी लोगों ने साप मना कर दिया संचालक ने ताला खोलने से मना कर दिया तो उस व्यक्ति ने कहा कि मुझे चाहे कुछ भी हो जाए मैं यहां रुकना चाहूंगा अगर तो मैं कुछ हो गया तो हम उसके लिए जिम्मेदार नहीं तो मैं स्टाम पेपर में लिख के देना होगा मगर क्या करता व्यक्ति रुकना उसके लिए बहुत जरूरी था उसने इस्टाम पेपर में लिख के दे दिया और वो भी उस रात वही रुक गया उसके साथ भी वैसा ही हाथसा हुआ फिर वो व्यक्ति जब नीन में था अचानक खड़क खुड़िंग की आवाज आई उसकी भी नीन खुल गई वो भी कुछ डरा डरा सा था लेकिन उसमें हिम्मत और साहास था वो साहास करके बैड़ गया और बैड़ करके देखा कि कुछ आवाज आतो जरूर रही है तब ही उसने देखा एक चुआ वहां मंडरा रहा है उसने का है रहे चुआ ही तो है क्या डरना ऐसी जगह पे चुए तो आई ही जाते ऐसा सोच कर क्यों निश्चिन तो कर सोने लगा तब ही कुछ अजीब सी आवाज आई ऐसे जैसे मानो कोई गुरा रहा वो फिर उटके बैड़ गया तब ही देखा ये चुआ वहाँ पर उसके सामने बड़ी डराओनी आँखे निकाल कर लालाला आँखे निकाल कर उसके सामने की और देख रहा है वो आदमी बड़ा है ये चुआ इस तरह से क्यो देख रहा है ये वो युवक दर रहा था कि अचानक ये चुहे को क्या हो रहा है ये ऐसा क्यों हो रहा है तब उसने गौर से देखा चुहा बड़ी सी सकल में बदल रहा है चुहा जोर से उचला और कुर्सी में बैड़ गया ये वही कुर्सी थी जिस पर वो जज कभी बैठा करता था और अपना फैसला सुनाया करता अचानक चुहा धिरे धिरे बड़ी सी सकल में बड़ी आकृती लेने लगा तो वो यूवक तुरन समझ गया कि जरूर यहां कुछ ना कुछ हाथसा होता है उसने अपना हाथ अपने मूँ की तरफ किया और तभी चुहा उसकी तरफ आगे बढ़ा तो अचानक यूवक डर क उसका हाथ आगे हुआ और जैसी यूवक का हाथ आगे हुआ तो देखता क्या है कि चुहा भी डर के पिछे हड़ गया चुहा पिछे हटा तो उसको लगा कि चुहा कुछ कारण से डर रहा है तो उसने अपना हाथ थोड़ा सा आगे किया जैसी अपना हाथ आगे किया तो च उसकी शकल सुरत बदलने लगी वापस जुहे जासा होने लगा तब युग की दिमाग में कुछ बात आई कि मैं हाथ आगे बढ़ाता हूँ तो ये चुहा पीछे हटता है और वापस अपनी पुणनर सक्ल में होता है उसने फिर हाथ आगे बढ़ाया हाथ आगे बढ़ाते ही चुवा फिर डर गया और डर करके वापस छोटी सी सकल में होकरके वहाँ चुप चाप सांत बैड़ गया तो उस व्यक्ती ने अपना हाथ आगे बढ़ा करके फिर उसको डर आया और देखते ही देखते चुहा वहाँ से भागा और भाग गया अब क्या था वो युग तो इतना डर गया था लोकि उसने ये देखा था कि चुहा अचानक नाटकी ढंग से एक बड़ी डरावनी सकल में बदल रहा है ऐसा तो उना बहुत अशंबह था लेकिन आखिर ये हुआ था तो वो तुरक वहाँ से बाहर निकला और बाहर निकल करके चीकता चिलाता वो बाहर बाहर जाकरके लोगों को मिला और लोगों से मिल करके बताया सारी घटना रात के बारा बजए का वक्त था लोग हेरान थे उसकी सारी बात सुन करके उसने एक-एक बात जो घटना घटी थी सबको बताया तभी वहाँ पर एक तांत्रिक वेक्ति आया और उसने देखा कि ये यूग जो बता रहा है इससे पहले तो चार लोग मर चुके थी ये पांचवा यूग था जो जिविद बच के आया है उस तांत्रिक व्यक्ति ने पूछा कि क्या तुम्हारे पास कोई चीज है त्रिसूल, गंडा, ताबीज, अंगुठी तब यूग ने कहा हाँ मेरे हाथ में एक अंगुठी है तो तांत्रिक ने उसकी अंगुठी को गौर से दिखा उसमें हन्मान जी की फोटू थी उस हन्मान जी की तस्वीर के वज़ा से यूग बच गया और वो प्रितात्मा थी वहाँ से डर के भाग गए तब इस तांत्रिक ने कहा जरूर यहाँ कोई प्रितात्मा है जो चुहे की सक्ट से बढ़कर इनसान की सकल लेती है और डरावनी सकल उसी प्रितात्मा ने ये मडर किया है मगर इस प्रितात्मा को पकड़ा कैसे जाए तांत्रिक सोचने लगा आखिर सोचते सोचते उसने एक उपाय बनाया क्यों ना इस गेस्ट हाउस को तोड़ के हमेशा के लिए नस्ट कर दिया जाए ताकि यहाँ से वो प्रितात्मा चली जाएगी लेकिन यह नहीं समझ में आ कि आखिर प्रितात्मा है कौन कुछ दिनों बाद उस गेस्ट हाउस को तोड़ दिया गया तोड़ देने के बाद भी लोगों ने देखा कि वहाँ पर रात में डरावनी आवाज आती है लोग बताने लगे कि वहाँ पर एक चुवा मंडरा आता है जो अचानक दरावनी सकल में बदल जाता है श्रेम तांत्रिक ने एक योजना बनाई कहा कि कोई सहासी युवक यहाँ पर पलंग बिछा कर लेट जाए और जब वो प्रितात्मा आएगी तो मैं उसे किसी तरह माड़ दूँगा अब कोई सहासी युवक इस तरह के तयार नहीं बस वही युवक जो बच गया था उसने किसी तरह सहास करके कहा कि ठीक है मैं हाले टूँगा मगर तांत्रिक आप चूकना नहीं तांत्रिक वही बास में एक पेड़ की पीछे छिप गया और उसने एक तीर कमान बन अपने पास रख लिया अमावास की रात थी पलंग पर लेटा हुवक दर जरूर रहा था लेकिन उसे तांत्रिक पे भरोशा था और उसे अपनी अंगूठी पे भरोशा था तब वहाँ पे एक खुर्सी रख दी गई कि चुवा अगर आएगा तो इस खुर्सी में बैठेगा और वो शकल उसकी दिरे दिरे बदलेगी देखते हैं जब वो शकल बदलेगी तो तांत्रिक अपनी योज्या के मताबिक अपना काम कर जाएगा सब तयार थे तभी अचानक कहीं से चुवा आया और चुवा देखते ही देखते हैं वहाँ पे घुमने लगा सब दोग देख रहे थे कि वह चुवा घुम रहा है अचानक चुवा घुमते घुमते गुरु गुरु की आवाज करने लगा तब युवक वहाँ पे उठकर पलंग में बैड़ गया उसमें पहले से अधिक साहास आ चुका था क्योंकि उसने देख चिकवा था कि क्या घटना घटती है इसलिए डरने जैसी कोई बात उसके साथ नहीं थी देखते देखते चुवे की सकल बदलने लगी चुवा बड़ी सकल में आने लगा उसके दाथ पैने होने लगे आँखे बड़ी बड़ी लाल लाल होने लगी तब ही चुवा अचानक उच्छल कर कुरसी पे जाकर बैड़ गया और बड़ी जोरसार कुराहट की आवाज निकाने लगा ऐसे लगा जैसे वो चुवा नहीं इनसान है इनसान की सकल में वो बदलने लगा तांतरिक छुप कर देख रहा था तब ही उसने एक तीर निकाला और मंत्र से उस तीर को अभी मंत्रिक करके धनुस पर चढ़ा कर तयार कर लिया और चीधा निसाना उस डरावनी सी सकल वाले उस डरावने पेतात्मा पर लगा चुका था और वो व्यक्ती वहां बैठे चुप चाप बैठा था तब ही उसे याद आया कि उसके हाथ में जो अंगोटी है उसको उसने आगे कर दिया आगे करते ही वो व्यक्ती देखता है कि वो डरावनी सी सकल वाला आदमी अपनी जगा चुक चाप बैठा है उसके बड़े-बड़े पंजे बड़े-बड़े दात निकल गए है और वो जपटने के लिए तयार है मगर वो गुका हुआ है तभी योजना के मताबिक तांतरिक तयार हो जाता है और अपनी धनुस से तीर उस दरावनी सकल वाले पेटात्मा पर छोड़ देता है वो तीर जाकर सीधा उस पेटात्मा की च्छाती में लगता है और च्छाती में लगते ही जोर से चीख की आवाज निकलती है और वहाँ वो खुरसी से नीचे गिर जाता है और गिरते ही पुरी तरह से तरापने लगता है तो वो युवग पलंग से उठकर के एक तरह भग जाता है और कुछ लोग भिम्मत करके लाठी डंडे मसाल लेकर के सामने आ जाते है और देखते हैं लोग देख के हरान कि वो पितात्मा जो डरावनी सक्ल सुरत में थी अचानक तरप रही है उसके सरीर में जहां तीर लगा है वहाँ आग की लपट निकल रही है और धिरे धिरे उसका सरीर जलने लगा और जलते जलते सरीर का आधा भाग जो धर का था सर से नीचे का वो कुछी तरह से जल गया जल कर खाक हो गया लेकिन सर जला नहीं सर अपने आप सकल बदल गई और एक इनसान के रूप में आ गई लोगों ने गौर से देखा यह वो ही सकल है जो किसी इनसान की सकल के रूप में है अब उस सकल को गौर से देखा गया तो किसी बुजुर्ग वैक्ती ने कहा कि जब कभी यहां अंग्रेज थे तो एक जज था उसकी सकल बिलकुल ऐसी दिखती थी उस जज का नाम सेमुल था तभी आवाज आई उस धर से हाँ मैं शेमुल ही हूँ अब तांतिक्त की समझ में सब कुछ आ गया यह किसी सेमुल नाम के वैक्ती की प्रितात्मा थी उसने फिर एक जल लिया हाथ में और जल को मंतर से फूख कर उस सर के उपर छिड़क दिया सर के उपर जल छिड़कते ही धीरे धीरे वो भी जल कर वहाँ पे नस्ट हो गया अपूरा सरीर जल कर खत्म हो गया था। फिर तांतिक के बताय इंसार उस जले हुए सव को पुरी तरह से जला कर राक कर दिया गया और उसके हड्डियां राक को नदी में बहा दिया गया। अब इस तरह से उस प्रितात्मा का किसी तरह अंथ हो गया। झाल झाल